हाई च्रेंग्स वेलकम बैक तो माय चैनल स्टीट फूट जायका मैं आपका स्वागत है असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम तो कैसे है आप सब्सक्राइब बताओं म्याज़पन क्या बनाने वाले है आज बनाने वाले हम रहू फिश फ्राई जया है क्योंकि हम मटन से थोड़े से हो गए है आप करने अपने श्टाइल में नहीं में तरीके से आपने इपना चैनल फिश फ्राई बनाने वाले है भी रहू नजल बाते हैं नगल के लिए फिश फ्राई बनाने के लिए क्या बाए लेगे टो सबसे पहले लेंगे हम मच्छी, अद्रक लसन पेस्ट, कोकम, तील, काली मिर्ची की बुक्की, चिली फ्लेक्स, नीली लाल मिर्ची की Although शुरू करते हैं, बिस्मिल्ला करके तो सबसे पहले हम मच्छी का मसाला रेडी कर लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर एक बॉल ले ली हूँ मैं इसमें हम दालेंगे मसाले तो यहाँ पर मैं दालूँगी एक चम्मच जीरे की बुक्की आदा आदा चम्मच लिएँ जीरे की बुक्की भी आदा चम्मच लिएँ और चाट मसाला भी आदा चम्मच लिएँ यहाँ पे काली मिरी की बुक्की लिएँ पाव चम्मच यहाँ पे एक चम्मच बरके धनिये की बुक्की लिएँ एक चम्मच मिर्ची की बुक्की लिएँ एक चमच जीरे की बुक्की लिएँ और एक चमच कश्मीरी लाल मिर्ची की बुक्की यहाँ पर हम दालेंगे चिली फलेक्स थोड़ा सा दालेंगे हम हल्दी इसके बाद हम दालेंगे एक चमच भर के कॉन फ्लावर इसमें हम थोड़ा सा फूट कलर भी एड़ करेंगे अब दालेंगे हम इसमें अदरक लसन एक चमच भर के अब इसी के साथ यहाँ पर मैंने कोकम ली थी छे से साथ इस तरीके का इसको मैंने भीगने रखी थी एक 15-20 मिनिट के लिए तो यह अच्छे से भीग गया है अब मैं इसका पानी इसमें ले लूँगी क्या दर्श्के होता बताओ यह इमली के जगे पर ली मैंने खट्टे बन के लिए आप चाहे तो लिंगू का जूस ले सकते हैं या इमली भीगाते इमली का पानी ले सकते हैं अब हम डालेंगे इसमें नमक नमक मैं मेरे हिसाब से ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से ले लेना, अभी यहाँ पर मैं थोड़ा सा तेल दालूंगी, बस अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो यहाँ पर मैंने कोकम का और पानी दाली थी थोड़ा सा, और इसका अच्छे से पेस्ट बना ली हू इसमें थोड़ा सा हम तील भी दालेंगे थोड़ा सा अच्छा दिखने में रखता है ठीके ना अब यहाँ पर मैं एक एक पीस मच्छी का लेते जाऊंगी और अपने हाथों के मदद से अच्छे से इसको लगा लूँगी नम्म खटा पान अच्छे से सब इसको लगना चाहि है ठीके कोई तबरदस्ती नहीं यहां पर मय अच्छे से दगा ली हूं बिसमिल्ला आप हम इसको यहां पर रख दे जायने तिस क्यों किकलि मैं इसी तरीका से सब-काइस má STEVENS के लकालों गी गी तो यहां पर मैंने सारे मच्छी को अच्छे से फ्राइ कर ली हूं अब यहाँ पर चूब लगा दूगी खा लेने का भी उठागे केल्शियम केल्षियम से भरपूर होती है जितना खाने में यूज़ करेंगे उठना अच्छा है अब हम क्या करेंगे इसको रख देंगे 10-15 मिनिट के लिए ढख के ताकि मच्छी में मसाला अच्छे से लग जा ठीक है ना तो चलो 15-20 मिनिट हो गया है मच्छी को मसाला लगा के मैंने रखी ती अब यहां पर मैंने फ्राइपेंट पे तेल डाल के गरम कर ली हूँ तो तेल हमारा हो गया है गरम अब हम दालेंगे मच्छी बिस्मिल्ला और यहां पर मैं एकदम फास आज पर मच्छी नहीं फ्राइप करूँगी मिधियम आज पर करेंगे ताके मच्छी जो है अंदर तक अच्छे से पक जाए तो जितनी मच्छी मैंने लिएँ मेरी सारी मच्छी एक ही बार में आ गई है बरतन में टम यहां पर दो से मिनुटत तक अराम से पकने देंगे ए खिलाएंगे नहीं धांपने से कमें तो यहां सुआता है। ने नहीं सम्कें प्लटिके hoDS करने है। कि ससने करते हुटे है। अलिए है ना हुटुद अब दो तीन मिनिट मैं इधर से भी फ्राइ कर लूगी इसका फ्राइ करते करते मुझ में पानी आ रहा है खाएंगे किसके साथ पटाफाट तो यहां से भी 2-4 मिनिट मैं इसको अच्छे से पका लिए अब हम इसको भी पल्जी करके देख लेगे तो माशालला मेरी मच्छी अच्छे से फ्राइ हो गई है अब हम इसको निकाल देगे मच्छी क्या है ना जेको सम अलग अलग तेज से खाते है कोई नरम मच्छी काता है किसको मच्छी एकदम है ना कड़क फ्राइ अच्छी लगती है यानि कि जादा है और किसी को काम तो मिनिट और बना ले, यहां मैने न नरम बनाई हूँ ना कड़ग बनाई हूँ, एकदब मिडियों फ्राय करी हूँ जैसा के ज्यादा तर लोग करते हैं, ठीक है ना, तो यहां पर मेरी मच्छी फ्राय अच्छे से हो गई है, तो मैं यहां पर एक एक करके निकाल लूझी, तो यहाँ पर अभी मैं सारी मच्छी निकाल दूंगी है केक करके तो यहाँ पर हमारी मच्छी फ्राइड रेडी हो गई है तो यहाँ पर हमारी मच्छी फ्राइड रेडी हो गई है तो दोस्तों तयार होगे हैं यहाँ पर फीश फ्राइड रोह फीश फ्राइड मीटे पानी आज हमी तुवारा काम है पर निकिला है तो अगाय लेग है में जतने अाटका हो अब ये जिसके बहुतों होगा गळाथ बहुत ये जो कि पतेना काटे बगएरा इसा नहीं जमता है शाफ करने भी अरे ये तो खा भी लेता है बड़ा वाल को फिर में लोग है जिसके मुँझे कभी नगभी काटा या गल्या नगभी काटा होगा दाथ में बच्पल मेरे साथ बहुत बार हुआ है तो बहुत बहुत बार हुआ है तो पहले इसको नाजो बटती थी इसको खाना भी खिलाओ और इसका एक महिनत काम भी में को करना पड़ेगा या वरी आजो खिलाओ घ्रा करना गाट हाँ इसका है अई मैंने लिम्मू जान मुझक करना है क्योंकि मुझे पहले टेस्स करना है ऐसा ही फ्लेवर अकाईसा उसके बार हुआ है उसके बार मसा है इना और मैं चोड़ के बता तो मेठीबान में पाने मच्छी के ना रहते हैं ₹8000 शायफ? मच्छी के राइसी बहुत हम भिदा से पलब इतना वुर्ची पलबगा पी टो या इतना यूची फ्राइक रहते है ₹ствен मेटेड़ा अमी मच्छी के बन गए ₹ 002,000 शायफ ? क्या बर घुल मक्षी प्राई के अचा बाताँ छोटे मस्चि विलाते ऑई जड़ाना पर सलोफ दा ररेम लेखा बाद में एग बहुत ben जोड़ चिल है और दोल अब मैं तूरे हैं बढ़े निम्मोनी चोड़के देखती हैं वाव देखो फिर भी आई रहे देखे बारिक बारिक कॉन काटे के सास मच्छी खा लेता है मुझे जब भी मेरे घर में मच्छी बनती ना मुझे मेरी सास की बड़ी यादा थी मुझे लादी खाते हैं मुझे तक रहा है मैच्छी मेरी आदा थी ना मुझे मुझे बश्राता है मुझे भागे उनको बहुत पसंती मुझे मुझे नियुकुत बरुट भी मजा रहा वैसे दाल चाब के साथ भी आप लोगे मुझे माशाएललो बहुत अच्छी बनी है और वो जो तील है ना देखो तील तो इसमें टेस्का कोई लेना देना नहीं है लेकिन हाँ वो बदन के लिए बहुत अच्छा है जिसम के लिए केल्ष्याम से भरपूर होता है और दिखने में थोड़ी अच्छी लगती लगती ला कर कोई मेंवान आ रहे तो गरनिशिंग कर अच्छा पात काते में पुझा गया रहा है जो काता नहीं करना जल्दी बहुत बुरी तरह फज जाता है और रो रहा है रो रहा है रो रहा है मैं वलिए इसको एक निवा था परके चावल अगर ऐसा की के काता फ़स गया न सहीं मैं बच्चे के या बड़े के तो आप आप एला जितना बड़ा निमाला खाते हो ना उससे दुगना निमाला लएक आप अप सब्स जोत कर न हीमाला लेना पां हो समें ना ही समें नियोर ने जोतितना थे नियोर देना पीडे में वाईन , थे मानेगा तो प्तुद को काना लेला colaboradores खाना नियोरख मतलब नाल आपका थसावा काटा नी कर जागा ये टीप बतारी बहुत अच्छी है बहुत सो लोगों को नहीं पता होगा वहाई का दूए बहुत था अच्छी है कि यहीं पता था तो किसी नहीं पता ऩा तो किसी ने मुझे बताया है और मेरी सास है मुझी बोटी थी पढानीमाला ले सात्व का आदना रागनी असा भना विदे ले ये खा और निंगल छोड से काटाद चला गा अठा रे बाबा मझ मुझे नहीं आना है, मुझे इतनी मच्छी पसंती ना लेकिन मेरे शानिगी बार की मत्षी में कोई जुसरे मसाले भी दान के सा फ्राय कर सकते है यह मच्छी में मतलग? मतलग बच्छा, फिश प्राय मिली हाा, हाा, मच्छी कोई भी रहो, मसाले जेंट करके वाव क्यो लगीती ना मेरे घर मेना जगे पे खटा उप बहुती ना कर सकते लेकिन ना मेरे घर मेना मच्छी वो मतन क्या छट पड़ गाया है वहाना बहुत जल्दी गाया होगिया उपो देखने आप़ अब मस बनाता हो जादी में जाते है तो वहां लेवल वाली होगिया है जाता है जाता है कर स कुछ परदी नहुंहार की लिचेने की जाटने आप वहाली होगिया है तो कि अटना कमैं अच्प खाली पाहल है जाते हैं शन्क मेने कहता काटा बड़ा भाता === तंदूर के मसाला पर फ्राय होगी लेथे हैं और खाली उठाने का चक्ति लेगे खाली खाने का तो मैं बुरू रहा थे कि मुझे वह इससे फिश खाने बहुत मज़ाती है जिसका टेंचन ही नहीं आप और नहां गोल्लेज भी आती है जिसका वोडली भी बोली बहुत में काटे वाली या थे जोके ना बहुत यह सेफ लोग होते है सेफ में निकाल लेगा एक चिम्टा आता है बारी मैंने देखे हैं बहुत पास पास निकाल लेगा उनलोगों को दीख भी जाते और निकाल भी लेते करते पर ऑफ मठ्षी जा सर्फना टैना सादी जा बथा टॉए जीन खेनग है ले लोगे एक्कर डुटी टॉट यहना नर्ट भान्या पुम्भाइसा अब ये पीश्ट्राइ की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर दो जो हमारे चैनल पर नया है इस तरीके से बना के मुझे इस्टागराम पर जरूर भेजना इस्टागराम की आईए इस्ट्रीट फूर आएगा तो मुझे इस्टागराम पर फॉलो करो ठीक है एक बात फिर भाई वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर दो जो हमारे चैनल पर नया है जिन्होंने पिते कि सब्सक्राइब करो और यहीं पार जो वीडियो में प्लीz सब्सक्राइब करके जाना लाइक करके जाना कमेंट्स करके जाना और वीडियो सब्सक्राइब करना और वीडियों को जादح से चैनल रुए है जय आपेदिने को अला अपीत Partner गवाओ में याद रखना, अबना कायार रखना